सारी मुसीबत की जड़ तुम हो, सारी मुसीबत की जड़ ये है, सारी मुसीबत की जड़ वो राहुल था। इस तरह के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए root cause of all the troubles का यूज़ किया जाता है। Root cause of all the troubles का मतलब होता है सारी मुसीबत की जड़, मतलब मुसीबत का मेन कारण। सो गाइज, इसके रूल के लिए सबसे पहले बोला जाता है subject plus helping verb plus the root cause of all the troubles. अगर आपको केवल इतना बोलना है मुसीबत की जड़, तब आप the root cause of trouble का यूज़ करेंगे। सारी मुसीबत की जड़ तुम हो, you are the root cause of all the troubles. सारी मुसीबत की जड़ ये कुर्सी है, this chair is the root cause of all the troubles. सारी मुसीबत की जड़ टॉम था, Tom was the root cause of all the troubles. मैं मुसीबत की जड़ नहीं बनना चाहता, I don't want to become the root cause of trouble. तुम मुझे इतनी हैरत से क्यों देख रहे हो? इतनी हैरत से मत देखो, अपना काम करो। वो मुझे बड़ी हैरत से देखने लगा। किसी को बड़ी हैरत से देखना या फिर किसी को बड़े आश्चर्य से देखना, इसको इंग्लिश में बोलने के लिए look at someone so amazingly का यूज़ किया जाता है। Look at someone so amazingly का मतलब होता है किसी को बड़ी हैरत से या फिर किसी को बड़े आश्चर्य से देखना। चलिए इसके रूल पर एक नज़र डालते हैं। इसके रूल के लिए सबसे पहले बोला जाता है subject plus helping verb plus look at someone so amazingly. Look जो है ये एक वर्ब है जिसकी फॉर्म टेंस के अकॉर्डिंग चेंज हो सकती है। आपको समवन नहीं बोलना है, समवन की जगह पर ऑब्जेक्ट प्रोनाउन या फिर नाउन बोला जाएगा। तुम मुझे इतनी हैरत से क्यों देख रहे हो? Why are you looking at me so amazingly? इतनी हैरत से देख रहे हो मुझे, बात क्या है? You are looking at me so amazingly, what's the matter? वो मुझे बड़ी हैरत से देखने लगा। He started looking at me so amazingly. इतनी हैरत से मत देखो, don't look so amazingly. मेरा सर दर्द बढ़ता ही जा रहा है, उसका पेट दर्द बढ़ता ही जा रहा था। आजकल प्रॉब्लम्स बढ़ती ही जा रही हैं। ऐसे सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए गेट वर्स का यूज़ किया जाता है। गेट वर्स का मतलब होता है किसी चीज़ की कंडीशन का और ज़्यादा ख़राब होना, मतलब उसका बढ़ जाना। ये बैड की कंपैरेटिव डिग्री है। इसके रूल के लिए सबसे पहले बोला जाता है subject plus helping verb plus get worse और लास्ट में अदर वर्ड्स अगर हैं तो। इसमें ये जो गेट है ये एक वर्ब है जिसकी फॉर्म टेंस के अकॉर्डिंग चेंज हो सकती है।
मेरा सर दर्द बढ़ता ही जा रहा है। My headache is getting worse. उसका पेट दर्द बढ़ता ही जा रहा था। His stomach ache was getting worse. आजकल प्रॉब्लम्स बढ़ती ही जा रही हैं। Nowadays problems are getting worse. उसकी कंडीशन अब और ज़्यादा ख़राब हो गई है। मतलब पहले उसकी कंडीशन ख़राब थी, अब और ज़्यादा बढ़ गई है। His condition has got worse now. अब तुम अपनी बात से पलट नहीं सकते या फिर अब तुम अपनी बात से पीछे नहीं हट सकते। अपनी बात से पलट क्यों रहे हो? वो हमेशा अपनी बात से पलट जाती है। ऐसे सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए दो स्ट्रक्चर्स का यूज़ किया जाता है। पहला है गो बिहाइंड वर्ड और दूसरा है गो बैक ऑन वर्ड। दोनों का ही मतलब होता है अपनी बात से पलट जाना, अपनी बात से पीछे हट जाना या फिर अपनी बात से मुकर जाना, मतलब जो पहले उन्होंने कहा हो वो ना करना। चलिए इसको यूज़ करने का रूल पर एक नज़र डालते हैं। इसका रूल इस प्रकार है: subject plus helping verb plus go behind या फिर गो बैक ऑन और उसके बाद पजेसिव एडजेक्टिव और लास्ट में वर्ड। गो वर्ब है जिसकी फॉर्म टेंस के हिसाब से चेंज हो सकती है। अब तुम अपनी बात से पलट नहीं सकते या फिर अब तुम अपनी बात से पीछे नहीं हट सकते। Now you can't go back on your word या फिर now you can't go behind your word. वो अपनी बात से पलट गई या फिर वो अपनी बात से पीछे हट गई। She went back on her word या फिर she went behind her word. अपनी बात से पलट क्यों रहे हो? Why are you going back on your word या फिर why are you going behind your word. तुम हमेशा अपनी बात से पलट जाते हो। You always go back on your word या फिर you always go behind your word. अपनी बात से पलटो मत। Don't go back on your word या फिर don't go behind your word.
मैं सभी की बात नहीं कर रहा, लेकिन काफ़ी लोग फीमेल को लेडीज़ बोलते हैं, जैसे कि लेडीज़ बैठी हुई है, लेडीज़ आ रही है, जो कि गलत pronunciation है। गाइज, लेडीज़ नाम का कोई वर्ड ही नहीं है। एक फीमेल को हम लेडी बोलते हैं और एक से ज़्यादा फीमेल को हम लेडीज़ बोलते हैं, लेडीज़। सो गाइज, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपको इन सभी स्ट्रक्चर्स का यूज़ भी अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको हल्का सा भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए लेसन के साथ। Till then take care.